हेलो बच्चों, आपके सामने यहाँ पर एक कुश्चन लिखा हुआ इसको सौल्ब करना है आपको एक वल्व पर सौब वाट तथा 220 वोल्ट अंकित है जब वल्व जल रहा हो तब उसका प्रत्रोद एबं उसमें प्रवाहित धारा की गड़ना कीजिए कुश्चन आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है पढ़ लिया है आप लोगों इसको सौल्ब करना है लिखा हुआ है कि एक वल्व पर एक वल्व पर सौब वाट और 220 वोल्ट लिखा हुआ है जब वल्व जल रहा हो तो प्रत्रोद और धारा की गड़ना करना है हमें क्या क् कि दीखए यह बोची लिखना है आपको यहां पर वाट यह सौ वाट यह वाट क्या होता है सक्ति होती जाना पी यह सक्ति रख़ी हमें soul वाट किरия डखो यहीं कर समय वोल्ट हमें वी का मान दे रखा है 220 वोल्ट मान किसका निकालना है प्रत्रोद निकालना है प्रत्रोद क्या होता है आर हमें आर निकालना है ठीक है प्रत्रोद आर का मान निकालना है इसके बाद में तवाहे धारा निकालनी है और धारा आपके क्या होती आई निकालनी है हम पहले हम निकाला लेंगे प्रतुर do कि आपर कि निकाल होगे आज के लिए फ़्रौाबर होता है याय निया walks माता होता है व्रावदर लगा रहेंग你 है फ़्र लहीं से लोग ने पढ़ा होगा कि याका थैके सचर्द की आपने व्रखना। वी वरावर आई यार पड़ा होगा तो यहां से अगर हम लोग यहां से आई का मान निकालने तो जाएगा वी अपान आर यहां से आई वरावर वी अपान आर आ जाएगा तो यही यहां पर वी अपान आर रख देंगे तो यहां पड़ा जाएगा आपका कि या ऐसको लिख सकते हैं कि I App तो जीडो आपकेंसल बाएस काप रगेगा चारशो चारशोडासी ठेक है R हो जाएगा Ohm, प्रतुरत का मतलब होता है Ohm तो चारसो चौरासी Ohm आपका अंसर आजाएगा Clear बात, लेकिन हमने भी सिर्फ R का मान निकाला है, और हमें मान किसका चाहिए यहांपर, हमें मान धारा का भी चाहिए यहांपर लेकिन I का मान फर्मला किया होता है I बलावर फर्मला होता है V अपान R, यह लिखा हुआ है Ohm के नियम से किसके नियम से? Ohm के नियम से होता है और V का मान आपको दिया गया है यहांपर 220 और बटे में R का मान है आपका 484 तो 220 बटे 484 इतना आ जाएगा 4 से काट तो इसको 4, 5, 20 और बचा कितना दो? 4, 5, 20 पचपन आ जाएगा 4, 2, 8 4, 2, 8, 4, 2, 8 4, 1, 12 11 से भी कट जाएगा 11, 25 हो जाएगा 11, 11, 12 तो यहांपर धारा I का मान निकल का जाएगा 5, 11, 11 5, 11, 11 यहांपर आपसे सिर्फ दो चीजे ही पूची गई थी कि प्यत्रो और धारा हमने दोनों चीज फाइंट का लिए है वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कर दीजेगा चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये है